राधे राधे बच्चों, आज practice session four constable GD और आप लोगों के लिए प्रगति बैच स्टार्ट होने वाला है मात्र दो सौ निन्यानवे में, ठीक है। ये क्वेश्चन डेट 10 जनवरी 2023 का प्रैक्टिस सेस है, मतलब जीडी का जो क्वेश्चन आया था उसी का सेट है, ओरिजिनल 9 से 10 बजे के टाइमिंग वाला क्लास एग्जाम का। उधर साइड चल गया। क्वेश्चन रीड कीजिएगा सभी लोग, ठीक। उस भी उस विकल्प का चयन कीजिए जो पांचवें अक्षर समूह से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा अक्षर समूह पहले अक्षर समूह से संबंधित है और चौथे अक्षर समूह तीसरे अक्षर समूह से संबंधित है। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ये जिस प्रकार इससे संबंधित है, ये जिस प्रकार इससे संबंधित है, उसी प्रकार ये इससे संबंधित होगा, ठीक है। तो इसे एक बार सभी लोग ट्राई कीजिए सॉल्व करने का। और देखिए इस अगर क्वेश्चन स्पीड बनाना है एग्जाम में तो ऑप्शन से स्टार्ट कीजिएगा, एक बार ऑप्शन सभी एक बार देख लीजिएगा। देखिए ऑप्शन में सबका फर्स्ट लेटर अलग अलग है, तो केवल एक ही चेक कर लेंगे कि क्या आएगा अगला पद, तो पता चल जाएगा कि आंसर क्या है, ठीक है। तो देखिए बनाया जाए इस क्वेश्चन को, y 25 x 24 minus one, ठीक है। उसी प्रकार t 20 s 19, ठीक है, तो b minus one, ठीक है, a देखिए सब में माइनस वन हुआ पहला अक्षर लेटर में, और देखिए option number B is A B L और ए आ गया है, केवल इतना ही देखना है और आंसर मारना है और स्पीडली निकलना है। एसएससी द्वारा पूछा गया सबसे इजी क्वेश्चन था ये। सेकंड क्वेश्चन, उस विकल्प का वही सेम क्वेश्चन है, ठीक है, उसी प्रकार से बनेगा जिस प्रकार से ये इससे संबंधित है, ये इससे संबंधित है, ये इससे संबंधित होगा। क्वेश्चन मार्क है लास्ट में, ठीक है। तो देखिए एक बार सभी लोग ट्राई कीजिए बनाने का, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन में क्या हुआ, सीओ और सभी का ऑप्शन ध्यान में देंगे, ध्यान दीजिएगा। जी आई, जी आई, जी से शुरू है, जी से शुरू है, एल से शुरू है और I D से शुरू है। तो ऑप्शन से अगर बनाएंगे तो हम लोग स्पीड बना सकते हैं बहुत जल्दी, 20 सेकेंड 15 सेकेंड में बन, बन जाएगा क्वेश्चन। देखिए सीओ को क्या लिखा है, ओसी, और इसमें भी सीओ को ओसी चेंज कर दिया है केवल। तो इसमें क्या लिखेगा, I D. Option number D देख, फोर देखिए, I D पहले, और ये सब किसी में I D नहीं है तो ऑप्शन से ही ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। Option number four is correct answer. इन सभी क्वेश्चन में टाइम बहुत कम देना है, ठीक है। क्वेश्चन देखिए एक बार सभी लोग ट्राई कीजिए बनाने का। वह विकल्प चित्र चुनिए जो प्रस्तुत चित्र में अनरहित है और घुमाने की अन-, अनुमति नहीं है, ठीक है। तो देखिए इस फिगर में कौन सा ऑप्शन होगा जो पुट होगा उ-, उस फिगर में है, ठीक है। देखिए ऑप्शन नंबर वन ट्राई कीजिए। देखिए लेकिन घुमाने की अनुमति नहीं है, तो ये ऑप्शन नंबर वन नहीं होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू देखिए, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर टू मिल गया और सेम है, तो option number two is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन बनाते हैं। इजी क्वेश्चन है, ये सब में केवल टेन मिनट टेन सेकेंड तक ही देना है। क्वेश्चन रीड कीजिए और ट्राई कीजिए बनाने का सभी लोग। क्वेश्चन नंबर फोर, किस विकल्प में निम्नलिखित शब्दों का वह क्रम दिया गया है जिस क्रम में वे अंग्रेजी शब्दकोश में आते हैं? आप सभी ने डिक्शनरी तो देखा ही होगा, नहीं तो आपके फोन कांटेक्ट में होगा। तो जिस तरह से वो व्यवस्थित ढंग से रखा जाता है, उसी व्यवस्थित ढंग से इन पांचों लेटर को रखने पे कौन सा पहले आएगा और कौन सा क्रम में बनेगा वो बन करना है। तो ये भी केवल 10 सेकेंड लगता है ये सब क्वेश्चन में बनाने में। ठीक है, देखिए ऑप्शन देखिए फोर वन फोर वन, ठीक है, तो पहले या फोर होगा या वन होगा, तो वो चेक करना है केवल। M N M A M A, G पहले की एन, जी होता है, तो फोर फिक्स हो गया, तो एक फोर सी में है, एक फोर थ्री में है। ठीक है, एक ऑप्शन नंबर वन में है, एक ऑप्शन नंबर थ्री में है। अगला, अब इसमें क्या बोला गया है, टू और वन में, तो टू और वन में पहले कौन होगा, M A N double N है, ठीक है, एम ए एन और फिर ए है, तो मतलब पहले क्या होगा, टू होगा, तो ऑप्शन नंबर के वन में है ये, तो option number one is correct answer.
क्वेश्चन रीड कीजिए सभी लोग और खुद से बनाने का कोशिश कीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव, छह व्यक्ति एक वृत्ताकार मेज के परिधि केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं। काया, जया, तारा के ठीक बगल में है। सोनल प्रिया और स्वाति के ठीक बगल में है। सोनल प्रिया के दाईं ओर ठीक बगल में है। तारा और स्वाति एक दूसरे के ठीक बगल में नहीं है, नहीं बैठी है। ठीक है, प्रिया के बाईं ओर ठीक बगल में कौन बैठी है? तो इस क्वेश्चन को बनाने के लिए देखिए, छह व्यक्ति बैठे हैं एक गोल में, गोल गोल सर्कुलर बना के, और सभी का मुख अंदर की ओर है। छह, ठीक है। तो देखिए, काया जया और तारा के बीच में है काया, तो ये काया हो जाएगी, जया और तारा, या तो जया होगी या तारा होगी, तारा। ठीक है, अब आगे पढ़ते हैं। सोनल प्रिया और स्वाति के ठीक बगल में है सोनल, तो सोनल बीच में होगी और प्रिया और स्वाति अगल बगल होगी। तो यहां पे स्वाति के लिए एस ले लेते हैं और प्रिया के लिए पी ले लेते हैं। लिखने में टाइम लगेगा और इसीलिए सॉल्व होने में टाइम लगेगा। सोनल स्वाति एस डब्ल्यू कर देते हैं, ठीक है, एस डब्ल्यू कर देते हैं स्वाति के लिए, और सोनल के लिए एस, और स्वाति और प्रिया। ठीक है, अब देखिए आगे, क्या बोल रहा है? सोनल प्रिया के दाईं ओर ठीक बगल में बैठी है। सोनल प्रिया के दाईं ओर, तो सोनल कहाँ होगी? सोनल देखिए यहाँ पे है और प्रिया के दाईं ओर, तो दाईं किधर होगा? सर्कल में इधर इधर साइड दायां होगा, तो प्रिया यहाँ पे होगी, ठीक है। तो प्रिया राइट हो गया, ये स्वाति यहाँ नहीं होगी, स्वाति यहाँ पे होगी और प्रिया नहीं होगी यहाँ, ठीक है। तो ये तो फिक्स हो गया कि कहाँ कहाँ बैठी है, ठीक है। तारा और स्वाति एक दूसरे के ठीक बगल में नहीं बैठी है। तारा और स्वाति, तारा और स्वाति बगल में नहीं बैठी है, तो यहां तारा तो नहीं होगी, तारा यहां पे होगी और जया यहां नहीं होगी, जया यहां होगी। तो अब देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, प्रिया के बाईं ओर ठीक बगल में कौन बैठी है? प्रिया के बाईं ओर, तो प्रिया के बाएं, बाएं किधर होगा? इधर होगा सर्कल में, ये साइड बायां, तो बायां में क्या कौन बैठा हुआ है? तारा, तारा। ऑप्शन नंबर फोर is correct answer. किन्हीं को डाउट होगा तो कमेंट कीजिएगा और तुरंत सॉल्यूशन दोबारा से बता दूंगा। एक बार सभी लोग ट्राई कीजिए बनाने का। नीचे दिए गए समीकरण को गणितीय रूप में सही बनाने के लिए किन दो चिन्हों को परस्पर बदलना चाहिए? देखिए किन दोनों चिन्हों को परस्पर बदलना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर वन ट्राई करते हैं। ये डिवाइड है, ठीक है, और यहां भी डिवाइड है, ठीक है, विजिबल है ना। देखिए पहला ऑप्शन डिवाइड और माइनस को चेंज करेंगे तो यहां पे माइनस हो जाएगा और यहां पे डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो फाइव बाई नाइन आ जाएगा बोर्ड मास के रूल से, तो ये तो नहीं होगा। जैसे कि अगर आप बना रहे हैं और लाना आपको फ्रैक्शन में नहीं है और आपका रिजल्ट डिवाइड करने पे फ्रैक्शन में आ रहा है, तो उस क्वेश्चन को तुरंत उस ऑप्शन को छोड़ के अगला ऑप्शन के लिए ट्राई करेंगे, नहीं तो टाइम बहुत कंज्यूम कर जाएगा और ये आंसर नहीं होगा। 90% आंसर नहीं होता है ऐसा।
ऑप्शन नंबर वन नहीं होगा, ऑप्शन नंबर टू ट्राई किया जाए, मल्टीप्लाई और ऐड को परस्पर बदला जाए, ठीक है। तो ये ऐड हो गया, ये मल्टीप्लाई हो गया, ठीक है। तो देखिए डिवाइड करेंगे सबसे पहले बोर्ड मास के नियम से, तो अठारह बाई फाइव, एटीन बाई फाइव, तो ये भी फ्रैक्शन में आ रहा है, इसीलिए इसको भी छोड़ देंगे और ये भी नहीं आएगा। नेक्स्ट ऑप्शन ट्राई करते हैं, प्लस माइनस, ठीक है। प्लस माइनस चेंज करने पे कोई फायदा नहीं है क्योंकि बहुत ज्यादा बड़ा हो जाएगा, कोई फायदा नहीं है। प्लस माइनस, ठीक है, ये डिवाइड करने पे नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर डी, इसको चेक करने का भी जरूरत नहीं है, ऑप्शन नंबर डी ही आंसर होगा, नहीं तो एक बार करके दिखा देता हूं। 72 को मल्टीप्लाई को डिवाइड करना है और डिवाइड को मल्टीप्लाई, ठीक है। तो बहत्तर को छह से भाग देने पे कितना आएगा, ट्वेल्व प्लस, और ये इंटू करने पे प्लस एटीन फाइव जा ninety minus nine equals to ninety three, तो ये दोनों को माइनस करने पे प्लस थ्री, तो नाइन्टी प्लस थ्री नाइन्टी थ्री, दोनों इक्वल है, ऑप्शन फोर ही आंसर हो गया। सभी एक बार क्वेश्चन रीड करेंगे और बनाने का प्रयास करेंगे। इसके लिए दो तीन चीज जानना जरूरी है। देखिए इक्वल्स टू के लिए यूज होता है पति पत्नी के लिए, सीधा साइन भाई बहन के लिए, और सीधा साइन जनरेशन गैप, जनरेशन गैप, इसके लिए देखिए जैसे कि माता पिता हो गए, माता पिता और बच्चों, पुत्र पुत्री, ठीक है। तो देखिए अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ए प्लस बी का अर्थ बी ए का पिता है, बी ए का पिता है। ए ए एच बी का अर्थ है बी ए की बहन है। A at the rate B का अर्थ है बी ए का भाई है। यदि ए एट द रेट बी, तो वहां से यहां लिख देते हैं ए एट द रेट, ठीक है। तो क्या पूछा है, तो ई ए से किस प्रकार संबंधित है। देखिए इस क्वेश्चन में दिया हुआ है प्लस का मीनिंग पिता, लेकिन पिता कौन होगा, पिता बी होगा। इस प्रकार का क्वेश्चन अगर पहले दिया जाता है, ये थोड़ा सा ट्रिकी हो गया है। जैसे कि हर बार ए को पिता बनाता है, लेकिन एसएससी इस बार इस क्वेश्चन में पिता बी को बनाया है, इसके बगल वाला। तो हम लोग हर क्वेश्चन को राइट से सॉल्व करते थे लेफ्ट की ओर, तो इस क्वेश्चन में लेकिन लेफ्ट से राइट की ओर जाएंगे, ठीक है। तो देखिए A at the rate B, ठीक है, A at the rate B, at the rate का मतलब क्या दिया गया है अर्थ, एट द रेट का मतलब बी ए का भाई है, ठीक है। तो जो राइट साइड में होगा उसके बारे में बता रहा है, तो ए का भाई बी है, और भाई के लिए क्या यूज होता है, बी मेल है, और भाई के लिए क्या यूज होता है, लाइन, ये भाई बहन के लिए, ठीक है। अब फिर हैच, हैच सी है, तो हैच के लिए क्या है, बहन है हैच के लिए, तो हैच के लिए भी इसके भी सीधा लाइन और सी फीमेल, ठीक है। अब देखिए अब सी प्लस डी, प्लस का मीनिंग क्या है, प्लस का मीनिंग पिता है, तो पिता कौन हो जाएगा, सी के पिता डी, तो सी के पिता डी मेल।
फिर प्लस, तो ये भी इसके पिता, तो डी के पिता ई, ये भी मेल, ठीक है। तो ई से किस प्रकार, ई से ए किस प्रकार संबंधित है, ई का, ई का सम, ई से ए, ई ए से किस मेल हो या फीमेल हो, इसकी बहन क्या होगी, बहन ही होगी। तो बहन के पिता के पिता क्या कहलाएंगे, दादाजी, गॉड दादाजी बोल सकते हैं, गॉड फादर। सभी ने तो अपने दादाजी से मिला ही होगा। चलिए एक बार ट्राई कीजिए। और ये शिफ्ट का सबसे टफेस्ट क्वेश्चन था। इस 9 से बैच 10 बैच वाला 10 तारीख का 10 जनवरी का सबसे टफेस्ट क्वेश्चन में से एक है ये। इसको बनाने में टाइम बहुत ज्यादा कंज्यूम करेगा अगर फर्स्ट टाइम बनाइएगा तो इस क्वेश्चन को। चलिए, अगर नहीं होता है तो विश्वास तो एक बार खुद से पॉज कर लीजिए वीडियो और बनाइए, सॉल्व कीजिए। ठीक है, चलिए सॉल्व किया जाए इस क्वेश्चन को। देखिए केवल ये यहां आ गया है, ठीक है, टी वन एरो का मार्क आगे चल गया। अब इसमें बाकी सब सरक गया और एरो लास्ट में चला गया है। अब देखिए 0 2 और ट्रायंगल और एरो आपस में जगह चेंज कर रहा है। ये यहां चल गया और ये आपस में इधर चेंज कर लिया। और ध्यान देने वाली बात है, यहां बी से यू हो गया है, ठीक है। तो यहां पे 2 के बाद 2 नॉर्मल चला, बी आया है और उसके बाद एक अच्छा डिजिट संख्या कुछ भी परिवर्तन हो रहा है, एक परिवर्तन हो रहा है, ठीक है। तो इसके बाद देखिए अब क्या होगा, पहले एक, एक एरो डिजिट गया, अब सबसे पहले वाला, तो अब ये सबसे पहले ट्रायंगल उस तरफ चला जाएगा और बाकी सब सरक जाएगा, ठीक है।
फिर उसके अगले बार क्या हुआ, तो यहाँ पे क्या हुआ, ये दोनों लास्ट में चला गया, ये दोनों फर्स्ट में चला गया, तो ये फर्स्ट में जाएगा तो क्या होगा, टू ट्रायंगल, ठीक है, और ये लास्ट में चला जाएगा, एरो और यू, हाँ एरो यू। अब देखिए ये लास्ट में चला गया, बीच में तो खाली रह गया। अब बीच में क्या होगा, कमेंट कीजिए, स्टार होगा या ओ होगा, कमेंट कीजिए। देखिए ओ तो नहीं होगा, क्यों नहीं होगा ये बता देते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे बी था, यहाँ पे भी बी था, तो यहाँ पे जो सेंटर में है दो दो सेंटर वाला चेंज कर रहा है अपना स्वरूप, तो यहाँ पे भी अब दो बार ओ हो गया, एक ओ दो, और यहाँ पे जो सेंटर में होगा वो अपना स्वरूप चेंज करेगा, तो इस ऑप्शन तो ये ऑप्शन तो होगा नहीं, और ये सब टू और डेल्टा डेल्टा है नहीं, तो ये सब दोनों कट जाएगा, तो आखिरी ऑप्शन यही बचा और यही आंसर हो जाएगा यहाँ पे स्टार, ठीक है, तो यही राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और ये एसएससी का क्वेश्चन है, नहीं विश्वास है तो इसके लिए हम लेके आए हैं, देख लीजिए एक बार। ये एसएससी का ही आंसर आंसर की जब आता है उसी का स्क्रीनशॉट है, आपको आंसर की से के द्वारा पढ़ाया जा रहा है। देखिए ये आंसर है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर मारा हुआ है लड़का, लेकिन गलत है। सभी लोग एक बार क्वेश्चन रीड करेंगे, इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाए, ठीक है। बीस देखिए 20 प्लस 30 कितना हो जाता है, 20 प्लस 30 कितना होता है, 50। 50 into nine into nine is 450, ठीक है। 35 plus 25 is 35 plus 25 into 5 कितना हो जाएगा, 60। 9 9 9 9 9, हम्म, ठीक है। तो 60 इंटू 9 540, ठीक है। तो उस प्रकार कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, 7 प्लस 18 25, 25 गुने 9 225 is correct answer. Option number 1 he answer है इसका। किन्हीं को डाउट होगा तो कमेंट कीजिएगा। एक बार क्वेश्चन रीड कीजिए और कोशिश कीजिए बनाने का। इस प्रकार का क्वेश्चन बनाने के लिए क्वेश्चन पढ़ने का जरूरत नहीं है, बस लास्ट में क्या पूछा है वो ध्यान देना है। सी ए आर टी कार्ड के लिए कूट शब्द क्या होगा, और इस क्वेश्चन को हिंदी में सॉल्व करने का फायदा ही अच्छा होता है, ठीक है। तो अब देखिए कार्ड कहाँ कहाँ लिखा हुआ है, कार्ड कार्ड एक यहां लिखा हुआ है, एक यहां लिखा हुआ है। इसका कोड एक ये है और ये है। तो अब देखिए कार्ड कार्ड और लाइट अलग है और एक प्लग है, तो जो दोनों में कॉमन होगा कोड वही हो जाएगा आंसर। देखिए एस्ट्रो और यहाँ पे एस्ट्रो दोनों का सेम है, तो option number 2 is correct answer. ये सब 10 सेकंड का क्वेश्चन है, अगर आप सॉल्व कर लेंगे, अगर आप जानते हैं तो केवल 10 सेकंड में सॉल्व किया होगा सब भी बच्चे ने।
क्वेश्चन देखिए और एक बार ट्राई कीजिए सभी लोग बनाने का, और कमेंट कीजिए। जितने बच्चे लाइव हैं कमेंट कीजिए आंसर। और इसे भी ऑप्शन, ऑप्शन हमेशा REASONING बनाते हैं तो ऑप्शन को अगर ध्यान में रखते हुए बनाइएगा तो बहुत ही जल्दी बनेगा क्वेश्चन। ठीक है, देखिए ओ Z A Z A C F, ठीक है, जेड ए सी एफ था वहां साइड में, तो उसी को लाइन में कर दिए। ठीक है, अब देखिए ऑप्शन देखिए, एक्स यू वी टी, मतलब फर्स्ट लेटर पहले देखिए, टी यू एक्स भी है। ठीक है, फर्स्ट लेटर ही ध्यान दीजिए, अगर बनना होगा तो फर्स्ट लेटर से ही बन जाएगा। देखिए जेड से डब्लू गया, जेड का कितना होता है 26 और डब्लू का 23, माइनस थ्री, फिर 23 से क्या होगा, अब इसको देखिए क्यू 17 और एन 14 माइनस थ्री, मतलब माइनस थ्री ही चल रहा है, तो बीच में क्या होगा माइनस थ्री होगा, तो डब्लू माइनस थ्री मतलब twenty, twenty three minus three is twenty, twenty किसका होता है टी का होता है। ऑप्शन नंबर 1 में ऑप्शन को चेक कीजिए, कौन स-, किस ऑप्शन में पहला में टी है, तो ऑप्शन नंबर 2 में टी है। केवल 10 सेकंड का क्वेश्चन था, जिन बच्चों ने एग्जाम दिया होगा उ-, उन्होंने 10 सेकंड में ही बना लिया होगा, अगर रिवीजन होगा उन, उन लोगों का। क्वेश्चन बनाने का एक बार ट्राई कीजिए सभी लोग और कमेंट कीजिए आंसर। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या दी गई है श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगी? देखिए 33 माइनस मतलब 47 में ये दोनों का डिफरेंस कितना है, 33 और 47 में डिफरेंस कितना का है, प्लस 14 का है। ठीक है, प्लस 14 हुआ, ये दोनों में डिफरेंस माइनस थ्री का है, ये दोनों में डिफरेंस प्लस फोर्टीन का है, ये दोनों में डिफरेंस माइनस टू का है, ये दोनों में डिफरेंस प्लस फोर्टीन का है, ये दोनों में डिफरेंस माइनस वन का है। तो अब अगला क्वेश्चन क्या होगा इससे, तो प्लस फोर्टीन होगा, सभी को दिख रहा होगा, तो प्लस फोर्टीन हो जाएगा तो कितना होगा, सिक्सटी नाइन में फोर्टीन ऐड करेंगे तो एटी थ्री। ठीक है, option number B is correct answer. Comment कीजिए आंसर। थर्टीन नंबर क्वेश्चन सभी लोग एक बार ट्राई कीजिए और कमेंट कीजिए आंसर, अगर किसी ने बना लिया तो। एक निश्चित कूट भाषा में फोर्स को सैतालीस के रूप में लिखा जाता है और ग्रीन को उनचास के रूप में कूटबद्ध किया जाता है। उसी प्रकार फेवरेबल को किस क्या किस प्रकार से कूटबद्ध किया जाएगा। ठीक है, तो देखिए डायरेक्ट ये सब क्वेश्चन में वैल्यू जो नंबर का अल्फाबेटिकली नंबर होता है वो पुट करके ऐड करके चेक करेंगे, उसी में आंसर आ जाता है। तो एफ का क्या होता है सिक्स, ओ का फिफ्टीन, आर का एटीन, सी का थ्री और ई का फाइव। सभी को ऐड करेंगे, सभी को ऐड करने पे पंद्रह छह इक्कीस, इक्कीस और अठारह उनचालीस, उनचालीस और आठ सैतालीस। ठीक है, उसी प्रकार ग्रीन का, ग्रीन का कितना होता है ये सात, सात और अठारह, सात और अठारह पच्चीस, पच्चीस दस, पच्चीस दस पैंतीस और पैंतीस और चौदह उनचास। ठीक है, तो अब देखिए फेवरेबल का एफ का कितना होता है सिक्स होता है, एल का ट्वेल्व, ए का वन, वी का ट्वेंटी टू, ओ का फिफ्टीन, यू का ट्वेंटी वन, आर का एटीन। इन सभी को ऐड करना है। छह बारह अठारह, अठारह और अठारह एक उन्नीस, उन्नीस और बाईस इकतालीस, इकतालीस और पंद्रह छप्पन, छप्पन और इक्कीस सतहत्तर, सतहत्तर और अठारह पंचानवे, पंचानवे is right answer, option number one में है। किन्हीं को डाउट होगा तो बोलिएगा। सभी बच्चे एक बार बनाने का प्रयास करिए। नीचे दिए गए समीकरण को गणितीय रूप में सही बनाने के लिए किन दो गणितीय चिन्हों को परस्पर बदलने, बदलना चाहिए? देखिए कि ऑप्शन नंबर वन ट्राई किया जाए, प्लस और माइनस को, यहां पे माइनस यहां प्लस, डिवाइड कीजिए, यहां सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए फ्रैक्शन में आ रहा है, और कोई भी अगर इस साइड फ्रैक्शन में है और इधर नॉर्मल नेचुरल नंबर है तो ये अधिकतर चांसेस होता है कि वो फ्रैक्शन में ही आएगा और आंसर नहीं आएगा इसमें। तो ये फ्रैक्शन जिसमें आ रहा है वो तुरंत लीव करेंगे और अगला ऑप्शन ट्राई करेंगे। डिवाइड और इंटू को परस्पर बदलने पे, डिवाइड को इंटू बनाना है और इससे डिवाइड, इंटू को डिवाइड। देखिए यहां पे फिर 16 मतलब 36 में 16 भाग देंगे तो ये भी फ्रैक्शन में ही आएगा, ये नौ बटा चार आएगा, ये फ्रैक्शन में आ गया और अगल बगल इंटू नहीं है जो चार डिवाइड से हट जाएगा, तो ये भी नहीं होगा, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया। तो लास्ट ऑप्शन नंबर टू भी गलत हो गया। ऑप्शन नंबर थ्री अब ट्राई करते हैं, इंटू और प्लस को, तो प्लस के स्थान पे इंटू और इंटू के स्थान पे प्लस, ठीक है। तो देखिए ये क्वेश्चन, और मैंने, मैंने बताया था पिछले भी सेट में कि अगर आप डिवाइड कर रहे हैं और डिवाइड कर रहे हैं फ्रैक्शन में आ रहा है और बगल में इंटू है और वो डिजिबल का हो जा रहा है नीचे डिवाइड वाले अंक से, तो ये क्वेश्चन बन सकता है और अधिकतर चांसेस यही होता है कि यही आंसर होगा।
देखिए इस क्वेश्चन को 42 into sixteen by seven divide है minus thirty six plus sixteen equals to seventy six, ठीक है। तो ये कट जाएगा सिक्स टाइम में, 42 सेवन के से डिवाइड करने पे सिक्स टाइम्स में आता है, और सोलह छक छियानवे और छियानवे और माइनस थर्टी, थर्टी सिक्स और प्लस सिक्सटीन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना बचेगा ट्वेंटी। ट्वेंटी में अब माइनस करेंगे तो नाइन्टी सिक्स को माइनस करेंगे ट्वेंटी से तो सेवेंटी सिक्स आ गया, देख लीजिए। तो यही आंसर हो जाएगा, option number C is correct answer. सभी बच्चे एक बार बनाने का प्रयास करें, सिलोज्म है ये। ये क्वेश्चन को इंग्लिश में बनाने में फायदा है। देखिए एग्जाम में तो इंग्लिश में रहता है, ये प्रैक्टिस सेट है तो ये आंसर की था तो इसे निकाला गया है, तो हिंदी में जो बच्चा अटेम्प्ट किया था तो ये हिंदी में ही उपलब्ध हुआ। तो अब इसका ट्रांसलेट कर लिया जाए थोड़ा सा। सभी बोतलें बैग हैं तो सभी का क्या हो जाएगा, ऑल बोतल आर बैग, ठीक है। कुछ बैग पेंसिल है, कुछ सम बैग्स आर पेंसिल, कुछ पेंसिल शार्पनर है, सम आर शार्पनर, शार्पनर, ठीक है। निष्कर्ष में क्या दिया हुआ है, कुछ शार्पनर बोतल है, बोतलें हैं। निष्कर्ष देखिए, कुछ बोतलें शार्पनर है।
कुछ बोतलें पेंसिल है, ठीक है। तो देखिए अब ये क्वेश्चन इजी है बहुत, बनाने में बहुत आसान है, लेकिन लिखने में टाइम लग रहा है, ठीक है। तो अब देखिए हम, अरे यार, अरे यार, इसे हिंदी में बता देता हूं। देखिए सभी बोतलें बैग हैं और कुछ बैग पेंसिल है, तो इसमें देखिए पॉजिटिव, देखिए मिडिल टर्म क्या है इन दोनों में, मिडिल टर्म बैग, बैग से पहले ऑल या नो, मतलब ऑल या नो होना चाहिए, ये ऑल या नो होना चाहिए, तो ऑल तो नहीं है और ना नो है, तो ये दोनों में रिलेशन नहीं बनेगा, ठीक है। और अगला में पेंसिल, पेंसिल मिडिल टर्म है, तो अब देखिए, और लेकिन इससे एक मिडिल टर्म के पहले ऑल या नो होना चाहिए, तो ऑल या नो नहीं है, मतलब कुछ है सम, ये कुछ है सम, ये ऑल, लेकिन all middle term, middle term के पहले होना चाहिए, तभी निष्कर्ष निकलेगा, निश्चित निष्कर्ष निकलेगा, तो नहीं है। तो कुछ शार्पनर बोतल, बोतलें हैं, कुछ शार्पनर बोतलें हैं, तो नहीं होगा। कुछ बोतलें पेंसिल है, कुछ बोतलें पेंसिल है, निष्कर्ष तो नहीं निकला, तो इसका आंसर होगा ना तो निष्कर्ष वन और ना निष्कर्ष टू अनुसरण करती है। क्वेश्चन को एक बार बनाने का कोशिश कीजिए सभी लोग। डाइस का क्वेश्चन है, इजी है बहुत, पांच सेकंड केवल देखना है और आंसर मारना है। देखिए पूछ क्या रहा, यू दर्शाने वाले फलक के विपरीत क्या है, यू के विपरीत क्या है? फलक के विपरीत, तो यू कहाँ है? यू यहाँ है। पी एस देखिए दोनों में सेम है, पी एस, तो विपरीत क्या हो जाएगा? R. Option number four is correct answer. Time तो एकदम नहीं लगना चाहिए इसमें, पांच सेकंड काफी है। देखिए ये क्वेश्चन, क्वेश्चन बनाने का प्रयास करें, ठीक है। क्वेश्चन रीड नहीं कर रहे हैं, सॉल्यूशन टाइम कर लेंगे। केंद्र है और सबका मुख सेंटर की ओर है, छह है इक्वल डिस्टेंस पे, ठीक है। एक दो तीन, तीन छह, ठीक है। छह दोस्त हैं A B C D E F, एक साथ वृत्ताकार मेज के केंद्र की ओर मुख करके एक दूसरे के सामने समान दूरी पर बैठकर भोजन कर रहे हैं। डी ई और बी के ठीक बगल में बैठा हुआ है। डी जो है वो ई और बी के बगल में बैठा हुआ है, तो बगल में तो ये दोनों में, दोनों जगह में बी या ई हो सकता है, ठीक है। आगे, जबकि सी, सी ए और एफ के बगल में बैठा हुआ है सी, तो सी भी बीच में होगा ये दोनों का, तो सी यहां हो जाएगा। किसके बगल में बैठा हुआ है? ए और एफ के, तो ए या एफ, यहां भी ए या ए या एफ, ठीक है, दोनों में से कोई एक होगा। अब आगे पढ़ा जाए, ठीक बगल में, यदि ए ई के बाईं ओर ठीक बगल में बैठा है, ए ई के बगल में बैठा हुआ है, तो ए कहाँ है? यहां है, और ई कहाँ है? ए और ई बगल में बैठा हुआ है और ठीक ए ई के बाईं ओर है, ए के बाईं ओर, बाईं मतलब यहां पे है तो बाईं इधर, तो देखिए ई यहाँ पे हो जाएगा और ए यहाँ हो जाएगा, तो ए बाईं ओर हो जाएगा और ई यहाँ हो जाएगा, तो बी यहाँ कैंसिल, यहाँ एफ, एफ हो जाएगा, यहाँ एफ हो जाएगा, यहाँ ए कैंसिल और यहाँ पे बी कैंसिल, तो यहाँ पे, यहाँ पे बी हो जाएगा, ई वहां पे है तो, तो देखिए सब बैठ चुका है, यहाँ पे ए है, यहाँ सी है, यहाँ पे एफ है, यहाँ बी है और यहाँ डी है, ठीक है। तो अब क्वेश्चन में पूछा क्या है, तो सी के बाईं ओर ठीक बगल में कौन बैठा है, तो सी यहाँ पे है, तो इसके बाईं कौन है, तो बाईं इधर हो जाएगा, अगर सर्कल के और मुंह है तो बाईं इधर साइड हो जाएगा, तो बाईं ओर कौन बैठा है, ठीक बगल में एफ बैठा हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन रीड कीजिए और बनाने का कोशिश कीजिए बहुत जल्दी। देखिए निम्नलिखित में से कौन सी संख्या दी गई श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगी। यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह है। देखिए इस क्वेश्चन को एक छह इकतीस एक सौ छप्पन और क्वेश्चन मार्क और तीन हजार नौ सौ छह, ठीक है। तो कैसे हुआ, एक से छह हुआ है, तो कैसे हो गया, one into five plus one is six, ठीक है। तो six into five, six into five plus one equal to thirty one, ठीक है। तो थर्टी वन इंटू फाइव कितना हो जाता है, फाइव प्लस वन, तो इकतीस बजे पचपन, एक सौ पचपन, एक छप्पन, एक सौ छप्पन, ठीक है। एक सौ छप्पन इंटू फाइव प्लस वन, छप्पन अठहत्तर, one seventy eight plus one, one eighty, ठीक है, सेवन एट वन, ठीक है। तो ये हो गया ऑप्शन। देखिए seven hundred eighty one is correct answer. किन्हीं को डाउट होगा तो क्वेश्चन पूछ सकते हैं।
ये मिरर का क्वेश्चन है, मिरर नीचे दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए सी एल के भी को उल्टा घुमा देंगे तो क्या हो जाएगा? देखिए एल घुमाने पे क्या हो जाएगा, इधर साइड से होना चाहिए, तो ये तो नहीं होगा, ठीक है, ये दोनों ठीक है, ये भी नहीं होगा ऑप्शन, ये भी नहीं होगा। के को देखिए कौन सा के होगा, ये पलटेगा तो के का मुंह ये इस प्रकार होगा, ठीक है, तो ये आंसर ऑप्शन सी, और ये गलत है, ठीक है, option number three is correct answer. निम्नलिखित में से कौन सा पद दी गई श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगी? देखिए ऑप्शन, इसमें फिर से ऑप्शन का यूज करेंगे तो बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा। यहां देखिए लास्ट वाला या फर्स्ट वाला, तो वाई एक्स जेड डब्ल्यू, ठीक है। तो अब देखिए ई का कितना होता है अल्फाबेटिकल नंबर फाइव, फाइव से कितना गया है प्लस टू, जी हो गया, और जी से के, जी का सेवन और के का इलेवन, तो प्लस फोर, और के का इलेवन और क्यू का सेवनटीन, तो प्लस सिक्स, और क्यू से अब ये सीरीज देख रहे हैं plus two plus four plus six even number है, तो अगला अंक क्या हो जाएगा प्लस एट, तो क्यू में एट जोड़ने पे, सेवनटीन में एट जोड़ने पे ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव किसका होता है वाई का, वाई का होता है, तो वाई कि, कितने स्थानों पे है, वाई ए और ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर फोर पे है, तो अगला क्या, अगला आएगा तो पता चल जाएगा कि आंसर कौन है। तो देखिए जेड को अब एक्स किया गया है, जेड कितना होता है छब्बीस, एक्स कितना होता है टू, तो ट्वेंटी फोर, तो माइनस टू हुआ है, माइनस टू, तो एक्स कितना ट्वेंटी फोर माइनस ट्वेंटी, देखिए टी, तो कितना का डिफरेंस है माइनस फोर का, फिर टी से एन हुआ है तो कितना का डिफरेंस है सिक्स का, तो माइनस सिक्स हुआ है, तो उसी प्रकार minus two minus four minus six, तो अब क्या होगा माइनस एट होगा, तो एन कितना होता है फोर्टीन होता है, फोर्टीन में एट जाएगा तो सिक्स, सिक्स कितना होता है सिक्स एफ होता है, एफ किस, अब एफ किस ऑप्शन में है वो देखिए, ऑप्शन नंबर डी में, ऑप्शन नंबर फोर में आंसर है, तो वही आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर। ठीक है, आज का पूरा क्वेश्चन खत्म हो गया बीस। आज यहीं तक, राधे राधे। आज खराब हुआ जी, खराब हुआ कि ठीक था?